नमस्कार, मैं Ashok Vyas, कार्यक्रम Wide Angle with Ashok Vyas में आपका स्वागत करते हुए आज हम विशेष रूप से आपको लिए चल रहे हैं हिल स्टेशन पर। हिल स्टेशन पर यूँ कि अधिकांश हनीमून पेयर्स वहाँ जाते हैं जिस स्थान को भारत से रहते हुए हम हिल स्टेशन कहते रहे, और कई लोग कई वर्षों तक योजनाएँ बनाते हैं कि मुझे नैनीताल जाना है, मुझे कुल्लू मनाली जाना है। तो हम शादी के बाद हिल स्टेशन पर क्यों जाते हैं? ऊंचाई पर पहुंचकर शायद कहीं वैचारिक स्तर पर भी एक प्रकार से ऊंचाई को छूने का प्रयास और एक दूसरे के भीतर की गहराई और ऊंचाई को समझने का प्रयास हिल स्टेशन पर किया जाता है। और जब ये यात्रा एक दशक, दो दशक, तीन दशक, चार दशक पार कर ले तो वो जो सेलिब्रेशन है Togetherness का, उसको हम आज आपके साथ बांटने वाले हैं इस कार्यक्रम में। और सौभाग्य से हमारा साथ देने के लिए एक ऐसे युगल स्टूडियो में पधारे हैं जिन्होंने न केवल एक दूसरे का ख्याल रखा है बल्कि इस बात का भी ख्याल रखा है कि एक दूसरे के साथ रहते हुए प्रेम का आविष्कार नित नए रूप में कैसे किया जाए। गुजरात से पधारे हुए Vaman पंचोली जी और Pragna Pancholi जी का स्टूडियो में स्वागत है। नमस्कार।
आपका बहुत बहुत आभारी। आपने एक नया आयाम चालू किया है और उसमें हम लोग को हमारे 40 साल की सेलिब्रेशन में।
अच्छा Vaman भाई, आपको लगेगा कि मैंने आपको इंटरप्ट कर दिया, पर हम अक्सर सुनते आए हैं लेडीज फर्स्ट, तो मैं शुरुआत करना चाहता हूँ प्रज्ञा जी से। प्रज्ञा जी, कैसा आपको लग रहा है, चालीस बरस हो गए, ऐसा लगता है कल की बात है या लगता है कि बहुत लंबा समय बीता?
जैसे ये लाइफ ऐसी अच्छी सी कटी कि जो हमने सोचा ही नहीं था कि कभी कुछ खट्टी मीठी यादें आई और चली भी गई, और 40 साल इतने अच्छे से गुजरे, वो आज मुझे एक स्वप्न लग रहा है।
तो ये जो स्वप्न है उसकी आ, कुछ झांकियाँ हम अपने दर्शकों तक आपके साथ बातचीत के द्वारा पहुंचाने वाले हैं। तो Vaman भाई, आप बताइए, क्या सपना आपके मन में था जब आप कुंवारे थे? जब एक वो पहले ऐसा गाना चलता था कि बड़ा लुत्फ था जब कुंवारे थे हम तुम, आपको भी ऐसा लगता है या अच्छा लगता है कि नहीं कुंवारे नहीं रहे अच्छा रहा?
नहीं, मुझे तो ऐसा लगता है कि जो मैं पहले था उससे कहीं ज़्यादा बहुत आगे हूँ, और वो शादी के बाद। उसके पहले समझो कि इतनी कोई वैल्यूज़ नहीं थी मेरे जीवन की, यानी कि जीवन के अंदर कोई ऐसे कोई विज़न नहीं था। लेकिन शादी के बाद जो विज़न खुला और मैं यहाँ तक पहुँचा, तो आज जो कुछ है वो शादी के बाद ही हुआ। और शादी के बाद जीवन में हर तरह से मुझे हर खुशी मिली और हर आनंद मिला मुझे।
यही आनंद की बात को लेते हुए प्रज्ञा जी की तरफ बढ़ते हैं। और जब शादी या संबंध की बात करते हैं तो भावनाओं के साथ साथ व्यावहारिक स्तर पर एक दूसरे को समझना भी आवश्यक है। कई बातें ऐसी होती हैं जो पति पत्नी एक दूसरे से सीखते हैं, ऐसा मैं मानता हूँ। प्रज्ञा जी, आपने Vaman भाई से क्या सीखा?
Vaman भाई से सीखा कि वो बहुत लोगों को हेल्पफुल होते थे और उनका स्वभाव इतना मिलनसार था कि हम उनसे मिलने के बाद लोगों का इतना अच्छा व्यवहार बनता था, वो सब मैं उनसे सीखी हूँ।
ये जो व्यवहार की बात है Vaman भाई, आपने व्यावहारिक स्तर पर जब लोगों की सेवा करते रहे, आप एक एस्ट्रोलॉजर के रूप में भी, और कई लोग आपसे परामर्श लेके अपने जीवन की दिशा में कुछ नया कुछ अच्छा करें ऐसा प्रयत्न करते रहे, तो, तो जब आप दूसरों के लिए यानी परिवार से अलग लोगों के लिए कुछ कर रहे होते हैं तो कहीं ना कहीं जो हमारी फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसमें कुछ कंप्रोमाइज़ हो जाता होगा, ऐसा मुझे लगता है। सो इनिशियली कभी ऐसा हुआ कि आप दोनों में खींचतान रही हो इस बात के लिए कि अरे क्यों बाहर वालों के लिए इतना कर रहे हो?
हाँ, कई बार यानी बहुत कम टाइम नोक-झोंक हुई, लेकिन ऐसे देखने जाओ तो मैंने जैसे लोगों के लिए बहुत अच्छा किया, अगर वो बोल रही है और रियल में लोगों की ज़िंदगी में बदलाव भी आया, ज्योतिष के माध्यम से मैंने बहुत लोगों का जीवन भी बदला, लेकिन उसमें अगर हॉस्पिटैलिटी से देखो या किसी को किसी के साथ व्यवहार की दृष्टि से देखो तो उन्होंने जो किया वो बहुत बढ़िया किया, वरना यहाँ तक मैं नहीं पहुँचता।
ये जो बहुत बढ़िया करने वाली बात है प्रज्ञा जी, आप बताइए कि क्या आपको लगता है पति पत्नी आप दोनों के अलावा भी सामान्य लोग, अभी हम देखते हैं कि कई लोग हैं वो चालीस साल तक साथ नहीं रह पाते हैं, दुर्भाग्य कह दीजिए, एक दूसरे को समझने में कहीं ना कहीं कुछ कमी रह गई हो ऐसा कह दीजिए, तो क्या सबसे महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि आप भारत में रही हैं और एज अ गर्ल जब कोई एंटर होती है कि हाँ भाई अब वैवाहिक जीवन प्रारंभ होना है, तो उसको आप क्या टिप्स देंगे? समझिए कि आप अपने बेटी को आपने कुछ बताया हो कि देखो बेटा अब <laughs> गृहस्थी शुरू हो रही है तो ये बातें ध्यान रखना, तो कौन सी बातें हैं?
गृहस्थी में तो ऐसे परिवार वालों के साथ मैंने सब सेवा, बड़े लोग की सेवा किया घर में, और इन्होंने भी ज्योतिष शास्त्र, बच्चे, नौकरी, उसमें भी उनका बहुत बड़ा अच्छा सा एक योगदान था, वो उन्होंने किया।
योगदान।
तो मैं ऐसे समझने लगी कि ये लाइफ में ये सब करने से अपनी लाइफ ज़्यादा अच्छी बनेगी। तो ये सोचकर मुझे ऐसा लगता था कि ऐसा ही करना चाहिए लाइफ में और अपना जीवन अच्छा जाएगा।
जीवन अच्छा जाने की दिशा में जब आप ज्योतिष की सहायता से कई लोगों को संकेत देते हैं Vaman भाई, तो क्या कभी आपने प्रज्ञा जी का हॉरोस्कोप भी देखा, उनको कुछ बताया था?
ये उनका हॉरोस्कोप तो मेरे पिताजी ने देखा था और पिताजी ने बात की थी, लेकिन वो तो बड़े विद्वान थे। लेकिन ज़िंदगी में मैंने सोचा नहीं था उससे, आज अगर बोलने जाऊँ तो वो सोचा भी नहीं था वैसा उन, उन्होंने मेरी ज़िंदगी के साथ तालमेल रखा है कि बोलना तो शब्द नहीं है मेरे पास, तो हॉरोस्कोप देखने की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ी उनकी। और दूसरा तो साथ में ऐसा था कि दोनों के परिवार के जो धार्मिक भावनाएँ थी, सदा भावनाएँ थी और दोनों का कल्चर ऐसा था, इसीलिए आज तक भक्ति भाव के साथ साथ लोगों की सेवा करते करते हम लोग बहुत अच्छी तरह से यहाँ तक निकल पाए।
ये यहाँ तक निकल पाए उसको कहते हुए जब Vaman भाई बार बार बात कर रहे होते हैं प्रज्ञा जी, तो उनके अंदर बहुत संतोष है और ऐसा जो सराहना करने वाला पति या पत्नी हो एक दूसरे की खुलकर उदारता के साथ, वो बहुत ही कम देखने वाला है। कहीं ना कहीं उनके मन में रहता है अरे मैं ऐसी तारीफ कर रहा हूँ ऊपर से क्योंकि आगे की सेटिंग ठीक रहे, ऐसा नहीं है, वो मन से कह रहे हैं। तो इसके पीछे क्या कारण आपको लगता है कि ऐसा क्या आपने किया होगा कि उनके अंदर इस तरह का भाव है?
उन्होंने पहले तो उन्होंने मुझे मेरे पे कुछ अच्छा सा विश्वास रखा और उन्होंने जो भी कुछ भी घर में खर्चा किया, कुछ भी किया, जो भी मुझे करना है वो मुझसे ही ऐसे बोलते आप ही सब रखो, हिसाब किताब भी आप रखो, जो आप करते हो सही करते हो बच्चों के लिए या हमारे लिए। मैं बोलूँ दस हज़ार चाहिए तो बोलते बीस ले लो। मैंने बोला हिसाब किताब तो पूछते नहीं हो आप कभी भी, क्यों ऐसे? तो बोलते जलसा करो, जीवन में क्या लेना देना है, जलसे से मज़े से रहो।
क्या बात, ये जो बात इन्होंने कही है वो बहुत पतियों के लिए बहुत मुश्किल है भाई, क्योंकि वो एक तो दे नहीं सकते डबल और दूसरा वो एक एक बार पूछे बिना रह नहीं सकते कि क्या किया। तो आप इतने डिफरेंट कैसे हैं भगवान भाई? एक तो ये बताइए, मुझे इनकी बात से लगता है कि जो पति पत्नी के बीच का संबंध है उसमें आपसी विश्वास बहुत महत्व रखता है और वो विश्वास आप देंगे तभी अर्जित कर पाएंगे। तो आपने भी दिया वो सहज रूप से, ऐसा आपको उनके अंदर ये पात्रता लगी कि आप उनको वो विश्वास दे सके। इस बारे में आप कुछ अपना नजरिया और आमतौर पर आप कई पति पत्नी से मिलते रहे तो बताएं कि विश्वास को कैसे बढ़ाया जाता है।
शुरू की ज़िंदगी में मैं बहुत बिजी रहा करता था। मैं बैंक की जॉब करता था, मैं पेपर मैगज़ीन वगैरह में लिखता था, हर रोज़ कई लोगों को मिलता था और एस्ट्रोलॉजी का कंसल्टेशन करता था। लेकिन पूरा बच्चों का ख्याल, जब से बच्चे थे तब से बच्चों का ख्याल रखना और दूसरी ओर उसी ज़माने के समय में परिवार का पूरा ख्याल रखना, तो ये तो नेचुरल ही है कि हमको थोड़े ही समय में पता लग गया और हम ऐसा विश्वास अंदर से ही आ गया कि ये जो कर रही है मेरे से अच्छा कर रही है और आगे जाके भी जो करेगी वो अच्छा करेगी। इसलिए ए, कैसे पैदा होता है वो पता ही नहीं लगता, क्योंकि ये विश्वास एक ऐसी चीज़ है कि अपने आप हो जाता है और वो हो गया।
विश्वास अपने आप हो जाता है, ये कहने के साथ साथ जो दूसरी बात उन्होंने कही कि आप उनको कहते रहे कि जीवन को उत्सव की तरह मनाओ, तो वो जो आ, समझ आपके अंदर है वो मुझे लगता है हर गृहस्थ जीवन <laughs> जीवन को आनंदित करने में सहायक हो सकती है। तो अब आप थोड़ा जितना आप देखते हैं, कई लोग उत्सव की तरह जीवन को नहीं अपना रहे हैं, तो उनको क्या संकेत आप अपने अनुभव से देना चाहेंगे?
ऐसे देखो तो ये पिताजी का संस्कार, धर्म का संस्कार, धर्म में कहा गया है कि वेद में कहा गया है कि सच्चिदानंद यानी सच्चिदानंद को, भगवान जी को प्राप्त करना तो जितना आनंद में रहोगे उतना भगवान के पास जाओगे, और जितना आनंद में रहोगे इतनी अच्छी एनर्जी रहेंगी। तो हम लोग, मैं बचपन से ये सोचता था और इसके मिलने के बाद जीवन में हर चीज़ें ऐसे बनने लगी कि हर चीज़ को हम उत्सव की तरह मनाने लगे और जीवन इतना अच्छा होने लगा, इतना अच्छा होने लगा कि जो हमने कल्पना कभी न की थी वहाँ तक, उस मुकाम तक हम पहुँच गए।
ये जो बार बार वो कहते हैं कि कल्पना नहीं की थी उस मुकाम पहुंच गए, तो हमारे कई दर्शक सोचते हैं ऐसा हुआ क्या जीवन में कि जिसके लिए ऐसा कहना। तो प्रज्ञा जी आप थोड़ा सा बताएं कि कौन सी ऐसी घटना, कौन सी ऐसी उपलब्धि, कौन सा ऐसा अनुभव है जिसको लेके आपको लगा कि ये बहुत सौभाग्य की बात है इस तरह का जीवन में होना, ऐसी कोई बात हमारे दर्शकों के साथ आप बांट सकें, बताइए।
सबसे पहले बताऊँ तो आज अगर मैं चालीस साल की बात करने बैठा हूँ तो थोड़ा आज मैं नेकेड ट्रूथ भी बताऊँगा कि मेरा एंगेजमेंट सात सात सत्योत्तर सत्योत्तर चार सत्तों के दिन मेरा एंगेजमेंट हुआ।
जी बिल्कुल।
उसके पहले मैं थोड़ा शरारती लड़का था और घर में थोड़ा टेंशन भी था, लेकिन साथ उस एंगेजमेंट कर लिया, बाद में मैंने शादी की, उसके बाद मुझे अच्छी जॉब भी मिली और धीरे धीरे एक ऐसा माहौल बनता गया और दोनों के बीच में एक ऐसी साझेदारी बनने लगी, एक अंडरस्टैंडिंग बनने लगी कि मुझे ज़िंदगी में इतना उत्साह मिला इनकी वजह से कि हर चीज़ में भाई, बाद में मैंने जाके ज्योतिष किया, बाद में जाके मैं प्रोफेसर बना, बाद में जाके मैं राइटर बना, तो जो कुछ उत्साह मिला उनसे मिला और मैं उन उनको समझता रहा, वो मुझको समझती रही। और बच्चों के लिए उन्होंने जो योगदान दिया, मेरे परिवार के लिए जो योगदान लिया, तो मुझे इतना टाइम मिला कि मैं सब कुछ कर सका। इसीलिए मैं बार बार बोलता हूँ कि जो भी कुछ हुआ इनकी बदौलत हुआ। तो बहुत बड़ी साझेदारी और बहुत बड़ी समझ उसकी थी, जिसकी वजह से बहुत कुछ जीवन में ये मैं जो बार बार बोल रहा हूँ वो अच्छा हुआ, उसकी वजह से हुआ।
तो उसमें एक और बात ये निकल कर आती है Vaman भाई की बात को सुनते हुए कि एक दूसरे के अंदर जो अच्छा है उसको प्रकट करने के लिए उत्साह बढ़ाना।
अब ये भी अगर आप स्वयं प्रसन्न नहीं होंगे, स्वयं संतुष्ट नहीं होंगे, दूसरे में उत्साह और सकारात्मक ऊर्जा का संचार करें, ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो प्रज्ञा जी के लिए बहुत सारा श्रेय जाता है इसमें। अब आपके परिवार की तरफ चलते हैं, जो आपकी अपब्रिंगिंग होती है, जिस तरह के संस्कार लेकर आप आई हैं, जिसमें आप अपने से, अम, अधिक उनको महत्व देती रहे होंगे, ऐसा मुझे उनकी बातों से लगता है। तो कभी ऐसे भी क्षण आए होंगे कि वो आपको लगा कि वो मन से कहीं कमज़ोर हो रहे हैं, कहीं टूट रहे हैं, वो थोड़ी सी रोमांटिक भी बात हो तो कुछ थोड़ी सी आज बताने का दिन है, बताइए।
वो जब कभी-कभी ऐसे टूटते लगते थे तब मैं बोल देती थी उनको, मैं बैठी हूँ ना, आप चिंता मत कीजिए, सब हो जाएगा।
हम्म। और ये कहने की ताकत आपके अंदर कहाँ से आती थी?
बस ये जो मेरे फादर थे, मेरे फादर 99 इयर्स में अभी डेथ हो गई उनकी, तो उनमें बहुत बड़ा पावर था ऐसा कि अपने पावर से दूसरों को इत-, ऐसा पावर दो कि वो उसको भी अपना पावर मिल जाए। तो ऐसे बोलो कि मैं बैठा हूँ ना, सब हो जाएगा।
हम्म।
तो उनसे हमने सीखी है। और फिर मेरे ससुर से भी सीखा है हमने, वो भी बड़े भगवतीकार थे।
हम्म।
मेरे दो जेठ, यानी कि वो भी मेरे फादर समान थे। मैं जब वहाँ साढ़े बाईस साल की थी तब शादी करके यहाँ ससुर गुरु में आई, तब मेरी दो जेठानी मेरी माँ स्वरूप थी
जी।
और दोनों जेठ वो भी मेरे बड़े बाप जैसे समान थे।
और प्रज्ञा बहन, हाँ।
उन्होंने भी मुझे इतना प्यार दिया जीवन में कि जैसे मैं ससुराल नहीं आई हूँ, एक मैके में आई हूँ, ऐसा मुझे लगता था।
जी, जी, जी।
और उससे हिम्मत आ गई सब कि मैंने इनको हिम्मत दिया कि मैं हूँ ना, सब हो जाएगा।
मैं, अ, धन्यवाद करना चाहता हूँ Vaman भाई का और प्रज्ञा जी का कि वो हमारे स्टूडियो में आए हैं और आज हम बात कर रहे हैं ये एक श्रृंखला जिसमें हम, अ, Celebration of Togetherness आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो जब इस तरह से संबंधों का जो सौंदर्य है वो हमारे जीवन में, हमारे अनुभव में आया होता है और उसको हम इस तरह से प्रकट करते हैं तो औरों को भी प्रेरणा मिलती है साथ-साथ रहने की, साथ-साथ आगे बढ़ने की। अ, समाज कई तरह की चुनौतियां हमारे सामने लेकर आता है। अ, व्यक्तिगत रूप से जो हमारी आकांक्षाएं होती हैं कि मैं ये चाहता हूँ, मैं ये करना चाहता हूँ या चाहती हूँ, तो Vaman भाई कई बार उसको लेकर भी थोड़ा टकराव पति पत्नी में हो जाता है, अ, दूसरा प्रश्न करने लगता है इत्यादि। तो उन्होंने तो बताया कि आपके लिए उन्होंने आपका उत्साह बढ़ाया, आपने उनके लिए क्या किया, क्या आपको लगा वो करना चाहती थी जिसमें आपने मदद की?
ऐसे उसका पहले तो एक प्लस पॉइंट वो है कि वो हर चीज़ में खुशी ढूँढने की उसकी आदत है, छोटी सी छोटी चीज़ में। अगर कोई भी टेंशन वाली बात हो तो भी उसको खुशी में परिवर्तित करनी, एक परिवर्तित करने का एक कला वो जानती है, बहुत इतनी अच्छी तरह से जानती है। और उसका जो शौक़ था गाने का, तो मैंने उसके लिए कुछ गाने के लिए प्रबंध किया। उनका शौक़ था थोड़ा कुछ, जब बच्चे सेट हो गए तो उन्होंने मेरे साथ साथ वास्तुशास्त्र का भी काम किया और उन्होंने रेकी मास्टर का भी किया। और ज़िंदगी में जब भी जब भी कोई चांस मिला तो उन, उनके लिए मैंने बहुत कुछ ऐसा ध्यान रखा कि उसका जो जो शौक़ है उसी शौक़ में हमने मैंने कदम मिलाए।
अब आप कोई ऐसा गीत जो गुजराती में आपने गाकर इनको कभी सुनाया हो तो आज फिर से उसका थोड़ा सा अंश हमें सुनाएं।
मैं गुजराती में एक दो लाइन इनके लिए गाती हूँ।
जी,
सावरियो रे मारो सावरियो, हूँ तो खोबो मागुने दई दे दरियो, हूँ तो खोबो मागुने दई दे दरियो, सावरियो रे मारो सावरियो।
क्या बात है, बहुत अच्छा गाती हैं। ऐसा तो मैं भी ऐसा आपके जब साथ जब कह रहा हूँ तो आप मुझसे सहमत होंगे कि गाए तो अच्छा था उन्होंने, पर जितना अच्छा हमको लगता था लगा है उससे कहीं अधिक अच्छा Vaman भाई को लगा होगा, ऐसा मेरा अनुमान है। Vaman भाई, मेरा अनुमान सही है क्या?
हाँ, बहुत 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 आपका अनुमान बिल्कुल सही है। और देखो, ये तो लगभग समझो तो मेरा रोज का क्रम है। वो मुझे खुश करने के लिए बहुत अच्छा गाती है, मुझे खुश मुझे खुश रखने के लिए वो बच्चों के साथ भी गाना बना गाना बजाती है और गाना गाती है और बहुत परमानेंट ये इसका कार्यक्रम है।
आपने कहीं सीखा है प्रज्ञा जी गाना?
नहीं, सीखा नहीं है, लेकिन रेडियो में जब जब छोटी थी तब गीत आ रहे थे तो उसके साथ साथ गा गा कर थोड़ा सा मुझे आया। और इनके लिए भी दूसरी हिंदी में भी दो लाइन बनाई है, जो उन्होंने जैसे हम दोनों की जैसी लाइफ में जो हम हमारे लिए बना हुआ है, तो उसकी भी दो लाइन मैं आपको सुनाने चाहती हूँ।
स्वागत है जी, बिल्कुल स्वागत है।
तुम गगन के चंद्रमा हो, मैं धरा की धूल हूँ, मैं धरा की धूल हूँ। तुम प्रणय के देवता हो, मैं समर्पित फूल हूँ, मैं समर्पित फूल हूँ। तुम गगन के चंद्रमा हो, मैं धरा की धूल हूँ, मैं धरा की धूल हूँ।
क्या बात है, बहुत ही अच्छा गाया गीत एकदम। तुम गगन की चंद्रमा हो, मैं धरा की धूल हूँ।
धूल।
वाह वाह। अब ये दोनों बातों में कहीं ना कहीं एक आपके अंदर प्रकृति के प्रति जो एक खिंचाव है वो भी ऐसा मुझे लगता है कि निश्चित रूप से रहा होगा। तो Vaman भाई, आप हमारे साथ याद करें कि कोई ऐसी जगह जहाँ आप पहली बार दोनों साथ साथ गए और वो आपको अभी तक याद होगा कि अरे वहाँ कितना अच्छा अनुभव रहा था।
उस ज़माने में अगर शादी करने के बाद पहली बार हम लोग आबू गए थे और आज भी वो सीन और अब आज भी वो बात हमें याद है। लेकिन उसके बाद तो भगवान की कृपा से, ठाकुर जी की कृपा से अब हर समय हर साल मैं उसको कहीं न कहीं कोई न कोई देश घुमाने ले जाता हूँ, क्योंकि वो प्रकृति की पूरी प्रेमी है और उसके साथ उस प्रकृति के साथ जुड़ने का मुझे उसके साथ जो अवसर मिलता है वो मुझे बहुत आनंद आता है और मैं उनकी ये शौक पूरा ही कर देता हूँ अभी।
तो प्रज्ञा जी, आपके शौक को पूरा करने के लिए वो कटिबद्ध हैं, ऐसा वो सबके सामने कह रहे हैं। अगर कहीं मना करें तो आप फिर से ये उनको याद दिला सकती हैं। पर आप बताइए, कौन सी ऐसी जगह आपको याद है जहाँ आप दोनों गए और कोई ऐसा वहाँ पर वाकया, ऐसा कोई अनुभव हुआ हो जो याद?
हम बहुत सारी जगह पर घूमे, माउंट आबू से लेके दुबई और गोवा और कहीं usa में भी पूरे कहीं किन, कितने सारे यानी कि स्टेट में घूमे और मुझे बहुत मज़ा आया। अभी मैं मना कर, वो मैं मना ही कर नहीं कर सकते कि मैं बोलती यहाँ जाना है तो चलो तैयार हो जाओ, आपने जब बुलाया यहाँ तो चलो तैयार हो जाओ और हम यहाँ आ गए। <laughs>
ये जो एक दूसरे का सम्मान करने के साथ एक दूसरे की इच्छा को पूरा करने की भावना है, वो सुखी दाम्पत्य जीवन का एक सूत्र है, ऐसा Vaman जी और प्रज्ञा जी के साथ बैठे हुए मुझे लगता है। अक्सर ऐसा होता है जब जीवन का दूसरा चरण प्रारंभ होता है जिसमें दो से तीन हो जाते हैं, चार हो जाते हैं, तो एक नए ढंग से एक दूसरे के प्रति खिंचाव भी कभी-कभी शुरू हो जाता है आनंद के साथ साथ। तो Vaman भाई, एज पेरेंट हारमोनी बनी रहे, और आपकी जो अपेक्षा है कि भाई बच्चे ऐसी बातें सीखना चाहिए या उनकी है, इसमें कभी कोई आप में अंतर रहा या क्या इसके बारे में संकेत आप देना चाहेंगे?
हाँ ज़रूर, कभी-कभी नोकझोंक तो हुई है, क्योंकि देखो एक नियम है, एक प्रकृति का नियम है कि जहाँ ओपिनियन रहेगा वहाँ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रहेगा। तो मेरा पूरी तरह से मानना ऐसा है कि अगर किसी ऐसे रिलेशन में अगर 40 साल के बाद अगर कोई संदेश देना है लोगों को, तो अगर किसी 40 साल के रिलेशन के अंदर किसी की छोटी-मोटी भी अगर नोक-झोंक नहीं हुई है तो समझना है कि इस दोनों में कोई एक किसी किसी से कुछ, कुछ गलत तरीके से छुपा रहे या कोई एक को दबा दिया।
अच्छा, अब मैं आपको इंटरप्ट करूँगा क्योंकि ये सवाल मुझे बहुत अच्छा लगता है। प्रज्ञा जी आप बताइए, जब एक दूसरे के साथ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, आर्ग्यूमेंट शुरू हो गए, और मुझे ये ना कहिएगा कि कभी हुए नहीं, हुए तो होंगे, तो एक जना होता है वो जल्दी मान लेता है बाद में कि चलो भाई तुम जीती या तुम जीते, तो आप दोनों में कौन जल्दी हार मान लेता है?
हार तो यही मान लेते हैं।
<laughs>
और मैं जीत जाती हूँ उसमें। मन भेद तो होते हैं, अरे मत भेद तो होते हैं, मन भेद कभी नहीं हुए।
हम्म मन भेद। समझिए कि इस तारीफ में दो मुख्य बातें बताइए कि ये Vaman जी के अंदर बात है जो मुझे 40 साल उनके साथ बिताते हुए लगता है कि बहुत अच्छी लगती हैं, ऐसी दो बातें। और वहाँ आप तैयारी शुरू कर दीजिए, मैं आपको ये सवाल पूछने वाला हूँ उनके लिए। <laughs> जैसे कि अब स्कूलों में सवाल आते थे ना कि तुम मुझे बहुत अच्छे लगते हो क्योंकि, इसके बाद दो आंसर लिखने हैं।
क्योंकि उनका स्वभाव ही मिलनसार है, इसीलिए वो मुझे अच्छे लगते हैं। कभी मुझे डांटते नहीं हैं, कुछ करने से रोकते नहीं हैं, इसीलिए मुझे उनका स्वभाव इतना अच्छा लगता है कि जो मैं करती हूँ वो सही करती हूँ, ऐसा उनके दिमाग में है। बस इसीलिए मेरा जीवन पहले साल से चालीस साल तक आज तक उन्होंने मुझे कुछ किया ही नहीं है जो लोगों को होता है, लेकिन हमारे में कुछ हुआ नहीं
हम्म, Vaman भाई है जो आपने सर्टिफिकेट उनसे लिया है ना, ऐसा सर्टिफिकेट लेने के सारे पति तरसते होंगे, क्योंकि कोई ऐसा पति मुझे लगता नहीं होगा कि वो टोकता नहीं हो और कुछ करने से रोकता नहीं हो, तो अब ये तो असंभव सी बात होगी, पर आपने वो असंभव काम कर दिया, इसके लिए आपको बधाई देते हुए आप ये बताएं कि ऐसी दो बातें जो अब सवाल यूं शुरू होता है कि प्रज्ञा जी आपको अच्छी लगती हैं क्योंकि,
ना रोक।
देखो पहले तो अगर बाय हार्ट बोल दूँ तो ऐसे भी वो अच्छी लगती है और बहुत पसंद है मुझे। एक दूसरी बात, नहीं नहीं दिखने में एक पत्नी की ओर से, हाँ, पत्नी, पत्नी, पत्नी जो मेरे से बहुत खूबसूरत, आज खुल दिल खोल के बोलता हूँ, इसकी खूबसूरती मुझे पसंद है, उससे ज़्यादा उसका खूबसूरत स्वभाव पसंद है, हर चीज़ में खुशी ढूंढना उसका जो नेचर है वो मुझे पसंद है।
ये ऐसे मतलब आपने क्या क्या दिया? नहीं नहीं, आप ये बताइए हमारे दर्शकों, नेशन वांट्स टू नो कि ये ऐसे का क्या मतलब है।
और उस सबसे बढ़िया उन्होंने जो मेरे परिवार की सेवा वगैरह की है वो बहुत अद्भुत तरीके से की है। और जब मैं ज़िंदगी की शुरुआत में इतना बिजी और इतनी मैं सिर्फ पाँच सौ रुपये की कमाई में घर चलाता था, उस टाइम से लेके आज भगवान ने इतना सारा कुछ देने के बाद शुरुआत की ज़िंदगी में उन्होंने जो बच्चों की परवरिश की, बच्चों का ख्याल रखा, बच्चों को पढ़ाया लिखाया, उनको जो संस्कार दिया, वो बात कैसे भूल सकता हूँ। और जो कुछ मेरे परिवार के अंदर यानी कि मेरे आज के मेरे पीछे भी जो अच्छा हुआ है वो सब मोस्टली उनकी वजह से हुआ है।
तो Vaman भाई, मैं समझ रहा हूँ कि आप उनको बहुत श्रेय जो हर बात के लिए दे रहे हैं वो देते हुए अब जब हम बातचीत को विराम की तरफ ले जा रहे हैं तो मैं चाहता हूँ कि आप दोनों एक दूसरे गुजराती में थोड़ी सी बात कर लें। जो एक गाना आया था अंग्रेजी में कहते हैं, उसमें गुजराती में क्या कहते थे?
<laughs> ગુજરાતીમાં બોલું છું તને પ્રેમ કરું છું.
हम કરું છું.
क्या बात है। और आप सबके लिए कि आप हमारे साथ इस आनंद यात्रा में रसमय ढंग से जुड़े, बहुत बहुत मंगल कामनाओं के साथ पुनः इन <laughs> कहते हैं कि कल इनकी शादी हुई है, सिर्फ चाल चालीस साल पहले कल था वो, आ, उनको बधाई देते हुए, उनका धन्यवाद करते हुए आपका हमारे साथ बने रहने के लिए शुभकामनाओं के साथ आभार। Ashok Vyas को अनुमति दें।